हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं इकोसिस्टम कि इकोसिस्टम क्या होता है, कितने टाइप्स के होते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम पढ़ते हैं definition. An ecosystem is is defined as a community of life form is in concurrence with non-living component interactive with each other. Means ecosystem जो है वो नॉन लिविंग कंपोनेंट के साथ लाइफ फॉर्म में एक कम्युनिटी के रूप में डिफाइन किया गया है, जो एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं। अब देखते हैं ecosystem. An ecosystem is a structural and functional unit of ecology. Means एक पारिस्थितिक तंत्र, मीन्स इकोसिस्टम जो है वो इकोलॉजी की एक स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होती है, जहाँ पे रहने वाले ऑर्गेनिज्म एक दूसरे से और आसपास के जो वातावरण है उनके साथ इंटरेक्ट करते हैं। दूसरे शब्दों में एक पारिस्थितिक तंत्र यानी कि इकोसिस्टम जीवों और उनके इन्वायरमेंट के बीच परस्पर क्रियाओं की एक चैन है। इकोसिस्टम शब्द पहली बार जो है 1935 में एक अंग्रेज बोटनिस्ट ए जी टांसले द्वारा दिया गया था। ये तो हुई इकोसिस्टम के बारे में। अब देखते हैं इकोसिस्टम की स्ट्रक्चर क्या है, स्ट्रक्चर ऑफ द इकोसिस्टम. तो एक इकोसिस्टम की स्ट्रक्चर क्या है, उनकी संरचना जैविक और अजैविक मीन्स biotic और abiotic कंपोनेंट के संगठन की विशेषता है। इसमें हमारे इन्वायरमेंट में ऊर्जा का वितरण शामिल होता है। ऊर्जा फ्लो, जो एनर्जी फ्लो है वो इसमें इंक्लूड होते हैं, जिसमें उस विशेष वातावरण यानी कि जो इन्वायरमेंट है उनमें प्रचलित जलवायु पारिस्थितिकियों को भी शामिल किया गया है। Means it it also include the climatic condition prevailing in that particular environment. The structure of an ecosystem can be split to into two main component. वो दो मेन कंपोनेंट हैं जो अपने इकोसिस्टम में इंक्लूड हैं।
एक biotic कंपोनेंट, दूसरा abiotic कंपोनेंट। तो चलिए इनको हम डिटेल में एक एक करके पढ़ते हैं। The biotic abiotic component are interrelated in in an ecosystem. It is an open ecosystem where the energy and component can flow throughout the boundaries. Means ecosystem जो है वो biotic और abiotic कंपोनेंट जो होती है वो आपस में जुड़े हुए होते हैं। ये जो होता है ये एक ओपन सिस्टम होती है जहाँ पे क्या होती है, जो ऊर्जा है और घटक सीमाओं के पार प्रवाहित हो सकते हैं। तो इकोसिस्टम के कौन-कौन से कंपाउंड हैं, मैंने बताया biotic और abiotic. तो जो biotic है उनके भी थ्री लेवल हैं। पहला है प्रोड्यूसर, कंज्यूमर, decomposer. इसके बाद जो कंज्यूमर है इसको भी थ्री भागों में बांट दिया गया है, प्राइमरी, सेकेंडरी और, और लास्ट है टर्सरी। तो जो प्राइमरी होता है उसमें हर्बीवोरस, सेकेंडरी में प्राइमरी कार्निवोरस और जो टर्सरी है उसमें सेकेंडरी कार्निवोरस आती है। अब देखते हैं biotic कंपोनेंट। तो biotic कंपोनेंट एक इकोसिस्टम में सभी जीवित घटकों को संदर्भित करते हैं, लिविंग कंपोनेंट्स को बताते हैं, रिफर करते हैं। पोषक के आधार पर जो जैविक घटकों को ऑटोट्रॉप्स और हेटरोट्रॉप्स और तीसरा जो है वो सेप्रोट्रॉप्स में वर्गीकृत किया गया, क्लासिफाई किया गया है। तो सबसे पहले आता है प्रोड्यूसर। जानते हैं इनके बारे में। तो जो प्रोड्यूसर हैं उनमें सभी स्वपोषी जैसे पौधे जो हैं प्लांट उसमें शामिल होता है। उन्हें स्वपोषी कहा जाता है क्योंकि वे प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के माध्यम से भोजन का उत्पादन करते हैं। फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है इनमें। साथ ही फूड चेन पर ऊपर के सभी जीव भोजन के लिए प्रोड्यूसर पर डिपेंड होते हैं। अब देख कंज्यूमर, इसमें क्या होता है कि इसमें उपभोक्ता या हेटरोट्रॉप्स जीव जो होते हैं ऑर्गेनिज्म होते हैं और जो भोजन के लिए अन्य ऑर्गेनिज्म अन्य जीवों पर डिपेंड होते हैं। उपभोक्ताओं को आगे प्राथमिक उपभोक्ताओं, द्वितीयक उपभोक्ताओं और तृतीयक उपभोक्ताओं में वर्गीकृत किया गया है, क्लासीफाई किया गया है। Means primary, secondary and tertiary consumer. So primary consumer जो है वो हमेशा शाकाहारी होते हैं, हार्बीवोरस होते हैं वो, क्योंकि वे भोजन के लिए प्रोड्यूसर पर निर्भर होते हैं।
तो सेकेंडरी कंज्यूमर में क्या होता है? तो इसमें सेकेंडरी कंज्यूमर ऊर्जा के लिए प्राइमरी कंज्यूमर जो उपभोक्ताएँ हैं, उन पर डिपेंड होते हैं। वे या तो मांसाहारी या सर्वाहारी हो सकते हैं। टर्सरी कंज्यूमर में क्या होता है कि टर्सरी कंज्यूमर ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो भोजन के लिए द्वितीयक उपभोक्ताओं यानी कि द्वितीयक कंज्यूमर, सेकेंडरी कंज्यूमर पर डिपेंड करते हैं और टर्सरी उपभोक्ता यानी कि जो कंज्यूमर हैं वो मांसाहारी या सर्वाहारी भी हो सकते हैं। अब क्वाटरनरी कंज्यूमर क्या है? तो कुछ खाद्य श्रृंखलाओं में चतुर्थार्थिक जो उपभोक्ता हैं मीन्स क्वाटरनरी कंज्यूमर जो हैं वे होते हैं। ये जीव जो है ऑर्गेनिज्म ऊर्जा के लिए टर्सरी कंज्यूमर का शिकार करते हैं। इसके अलावा ये आमतौर पर एक खाद्य श्रृंखला यानी कि फूड चेन के शीर्ष पर होते हैं, क्योंकि इनके पास कोई प्राकृतिक शिकार नहीं होता है। इट लास्ट डीकम्पोजर। इसमें क्या होता है कि डीकम्पोजर में कवक और बैक्टीरिया जैसे सैप्रोफाइट्स जो होते हैं इंक्लूड होते हैं। वे सीधे मृत और सड़े हुए कार्बनिक पदार्थों पर पनपते हैं। डीकम्पोजर जो है वो इकोसिस्टम के लिए आवश्यक है, क्योंकि वे पौधे द्वारा पुनः उपयोग किए जाने वाले पोषक तत्वों के पुनःचक्रण में मदद करता है। ये तो थी biotic की। अब करते हैं abiotic कंपोनेंट की बात। तो abiotic कंपोनेंट एक इकोसिस्टम में निर्जीव घटक हैं, यानी कि नॉन लिविंग कंपोनेंट्स हैं, जिसमें हवा, पानी, मिट्टी, धूप, तापमान, पोषक तत्व, हवा ऊंचाई, मैलापन आदि इंक्लूड होते हैं। अगर हम इनके फंक्शन की बात करें तो इनके बहुत सारे फंक्शन हैं, इकोसिस्टम के मैनी फंक्शन हैं, जिसमें से पहला है कि आवश्यक इकोसिस्टम जो है, इकोसिस्टम प्रोसेस मतलब इकोलॉजिकल प्रोसेस को कंट्रोल करता है और जीवन प्रणालियों की समर्थन करता है और स्थिरता प्रदान करने का काम करता है। ये जो है biotic जो biotic है abiotic कंपोनेंट के बीच पोषक तत्वों के चक्रण के लिए भी जिम्मेदार होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है। साथ ही साथ यह इकोसिस्टम में विभिन्न पोषक जो पोषी स्तर हैं, ट्रॉपिक लेवल हैं, इनके संतुलन को बनाए रखती है। सो ये जीवन मंडल के माध्यम से खनिजों का चक्रण करता है।
Abiotic कंपोनेंट कार्बनिक कंपोनेंट के संश्लेषण में भी मदद करता है, जिसमें ऊर्जा का आदान प्रदान शामिल होता है। तो एक इकोसिस्टम तंत्र की कार्यात्मक इकाइयाँ या कार्यात्मक कंपोनेंट जो एक पारिस्थितिक तंत्र यानी कि इकोसिस्टम में एक साथ काम करते हैं, वे कौन कौन से हैं? पहले प्रोडक्टिविटी, यह जो है बायोमास उत्पादन की दर को संदर्भित करती है। किसको बताती है? बायोमास उत्पादन को। दूसरा जो है एनर्जी फ्लो, ये क्या करती है? ये अनुक्रमित प्रोसेस होती है जिसके माध्यम से ऊर्जा एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर तक प्रवाहित होती है, ट्रांसफ़र होती है। सूर्य से ग्रहण की गई ऊर्जा जो है वो उत्पादकों से उपभोक्ताओं तक और फिर डीकम्पोजर और अंत में वो वापस पर्यावरण में प्रवाहित हो जाती है, ट्रांसफ़र हो जाती है। अब हम बात करते हैं डिकम्पोजिशन की। यह मृत कार्बनिक पदार्थों के अपघटन की प्रोसेस होती है। अपघटन के लिए जो शीर्ष मृदा मुख्य जो है स्थल होती है। अब पोषक चक्र क्या होती है? एक जो इकोसिस्टम में पोषक तत्वों का उप, जो उपभोग किया जाता है और विभिन्न जीवों द्वारा उपयोग किए जाने के लिए, यानी उपयोग के लिए विभिन्न रूपों में वापस पुनर्नवीनीकरण किया जाता है। सो ये थी इकोसिस्टम के बारे में। आगे की lecture नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.